जैसा कि हम सबको पता ना, अगर हमें CSC ID लेनी है या फिर आधार सेंटर खोलना है या फिर CSP centre लेना है तो सबसे पहले आपके मन में सवाल आता है या फिर सबसे पहले डॉक्यूमेंट की जो रिक्वायरमेंट होती है कि आपके पास करेक्टर सर्टिफिकेट होना अनिवार्य है। करेक्टर का मतलब है चरित्र प्रमाण पत्र आपके पास होना अनिवार्य है, तभी आप अप्लाई कर पाएंगे। और साथ ही साथ आधार या फिर CSP या फिर CSC centre को छोड़ के अगर आपको कोई ठेकेदारी करनी है, बड़ा ठेकेदार बनना है, तो सबसे पहले जो रिक्वायरमेंट होती है डॉक्यूमेंट की, चरित्र प्रमाण पत्र की। अगर आपके पास करेक्टर सर्टिफिकेट है तभी आप इन सेवाओं का लाभ ले पाएंगे। तो अगर आपको करेक्टर सर्टिफिकेट बनवानी है तो सबसे पहले आपके मन में सवाल आता है कि हमें CSC centre जाना पड़ेगा तब जाके अप्लाई कर सकते हैं, या फिर अपने थाने जाना पड़ेगा तब जाके अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन मेरे दोस्त मैं आपको बता दूं, अगर आपके पास मोबाइल है तो सिंपल तरीके से आप अपने मोबाइल से अप्लाई करके घर बैठे अपना चरित्र प्रमाण पत्र बनवा सकते हो। भी सिंपल तरीके से, आपको कहीं जाने की आवश्यकता नहीं है। तो आपके मन में सवाल आता है, यार मुझे ऑनलाइन करने का तरीका पता नहीं, कैसे यूजर ID password बनाएंगे, कैसे फोटो अपलोड करेंगे। तो मेरे दोस्त मैं आपको बता दूं, आपको परेशान होने की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि इस वीडियो में एकदम सिंपल तरीके से आसान भाषा में और स्टेप बाय स्टेप आपको सिखाऊंगा कि किस तरह से आप यूजर ID और पासवर्ड बनाएंगे और किस तरह से अप्लाई करेंगे और किस तरह से जो चरित्र प्रमाण पत्र बनाने का शुल्क है कैसे पेमेंट कटाएंगे, कैसे स्टेटस चेक करेंगे, कैसे डाउनलोड करेंगे, कंप्लीट जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ। लेकिन मेरे दोस्त मैं आपको बता दूं, आपको पूरी जानकारी कब मिलती है, जब आप कंप्लीट वीडियो देख लेते हैं। इसलिए मेरा छोटा सा रिक्वेस्ट है आपसे, पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहेगा, क्योंकि जब तक आप कंप्लीट वीडियो देखेंगे नहीं शायद आपको अच्छी तरह जानकारी नहीं मिल पाएगी। इसलिए मेरे दोस्त पूरी जानकारी के लिए वीडियो के अंत तक जरूर बने रहे। तो चलिए दोस्त मैं देर की वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको करना क्या है कि अपना मोबाइल ओपन कर लेंगे। मोबाइल ओपन करने के बाद अपनी प्ले स्टोर आप ओपन कर लेंगे। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद सिर्फ आपको लिखना है UP cop. क्या लिखना है आपको, UP cop. Then आपको सर्च कर देंगे। तो जैसे सर्च पे क्लिक करेंगे तो हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस शो हो जाएगा। अगर आपने इसके पहले इंस्टॉल कर लिया UP cop तो यहाँ पे सिंपल तरीके से ओपन करने का ऑप्शन आ जाएगा। अगर आपने अभी तक इंस्टॉल नहीं किया तो यहाँ इंस्टॉल का यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, आप इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद ओपन का ऑप्शन आएगा तो क्या करेंगे, आप ओपन कर लेंगे। तो आप जैसे ओपन पे ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो ऑप्शन कुछ इस तरह से इंटरफेस हो जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन है एक सर्विस का, इस पर क्या करें आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे क्लिक करें यहाँ पे देख सकते हैं सबसे पहले ऑप्शन है कैरेक्टर सर्टिफिकेट, इस पर क्या करनी है आपको क्लिक कर लेनी है। तो जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे पूछ रहा है मोबाइल नंबर, अगर आपके पास मोबाइल नंबर है तो सिंपल तरीके से अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप कर लेंगे, गेट OTP पे क्लिक करेंगे तो आपके जो डाटा है आपके सामने शो हो जाएगा। लेकिन मेरे दोस्त मैं आपको बता दूं, अगर UP cop आप पहली बार इंस्टॉल कर रहे हैं तो सबसे पहले आपको अपनी यूजर ID password बनाने होंगे, तब जाके आप लॉगिन कर पाएंगे। तो अगर आपको यूजर ID password बनानी है तो नीचे ऑप्शन देख सकते हैं लिखा है साइन अप, इस पर क्या करनी है आपको क्लिक कर लेनी है। तो आप जैसे साइन अप पे क्लिक करेंगे सबसे पहले पूछ रहा नाम, तो आपका जो भी नाम हो क्या करेंगे यहाँ पे अपने हिसाब से आप टाइप कर लेंगे। जो भी आपका ईमेल ID हो क्या करेंगे अपने हिसाब से यहाँ पे आप टाइप कर लेंगे। ईमेल ID type करने के बाद आपका जो मोबाइल नंबर हो क्या करेंगे अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप कर देंगे। मोबाइल नंबर टाइप करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है पासवर्ड का, तो क्या करनी है आपको पासवर्ड अपने तरफ से बना लें। कंप्लीट डाटा फीड करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन है सबमिट का, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर लेंगे।
तो आप जैसे ही सबमिट पे क्लिक कर देंगे, यहाँ पे लिखा है वन टाइम सेंट है मोबाइल नंबर, यानी आपके मोबाइल पर OTP भेज देंगे। तो क्या करनी है, आपके जो भी OTP यहाँ पे फिट कर लेंगे। OTP fit करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन है वेरीफाई का, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर लेंगे। तो आप जैसे वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो आपकी डाटा वेरीफाई हो जाएगी। वेरीफाई होने के बाद आपको पुनः बैक आ जानी। बैक आने के बाद क्या करनी है, आपके जो मोबाइल नंबर यहाँ पे लगा लेनी। मोबाइल नंबर लगाने के बाद आपके पास दो ऑप्शन है, पहला है लॉगिन OTP का, दूसरा है लॉगिन पासवर्ड का। अगर आपके पास मोबाइल उपलब्ध है तो OTP के माध्यम से लॉगिन कर सकते हैं। अगर आपको पासवर्ड याद है तो सेकंड वाला ऑप्शन चूज करके आप लॉगिन कर सकते हैं। तो चलिए अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे हम टाइप कर दिए। अब क्या करने लिखा है लॉगिन वाया OTP, इस पर क्या करते हैं आप क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद नीचे ऑप्शन है गेट OTP, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर देंगे। तो जैसे क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल पे OTP आ जाएगा। तो क्या करेंगे आपकी जो OTP आएगी यहाँ पे फिट कर लेंगे। तो आप जैसे OTP fit कर लेंगे, यहाँ पे लिखा है वेरीफाई, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर लेंगे। तो आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे देख सकते हैं कुछ निर्देश क्या है। सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है आवेदन के चेहरे का हाल ही का पासपोर्ट साइज फोटो अपलोड होनी चाहिए। यानी अगर आप पहली बार आवेदन करें तो आपका प्रेजेंट में यानी 1-1.5 महीना पुराना फोटो अपलोड करें। अगर उससे ज़्यादा पुराना फोटो है तो आप अपलोड ना करें। दूसरा, आवेदन शुल्क रुपया 50 निर्धारित है, जो कि आवेदन करते समय ऑनलाइन जमा करना अनिवार्य है। बिना शुल्क जमा किए हुए आवेदन अपूर्ण माना जाएगा एवं उक्त आवेदन पर किसी प्रकार की कार्रवाई अमल में नहीं लाई जाएगी। यानी अगर आप अप्लाई करते हैं और आप 50 रुपये पे नहीं करते हैं, यानी 50 रुपये नहीं कटाते हैं, आपकी जो एप्लीकेशन है कैंसिल हो जाएगी, उस पर कोई अमल नहीं किया जाएगा। तीसरा, आवेदक जिसका सत्यापन होना व वर्तमान का पता अस्थायी पता उत्तर प्रदेश का होना आवश्यक है। यानी अगर आप यूपी से बिलोंग करते हैं तो अभी आप यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से निर्देश को पढ़ सकते हैं। क्या करना है, यहाँ पे आप हमें कट कर देते हैं। कट करने के बाद आपका जो नाम है यहाँ पे ऑलरेडी शो कर दें। यहाँ पे पूछ रहे हैं पिताजी का नाम, तो जो भी आपके पिताजी का नाम होगा क्या करेंगे अपने हिसाब से टाइप कर देंगे। मैं एग्जाम्पल के तौर पर आपको समझा रहा हूँ। और यहाँ पे पूछ रहा है एज कितनी है, तो इस क्या करें कैलेंडर पर क्लिक कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट आप इस पर एज लगा सकते हैं। तो चलिए मेरी एज जो है 25 यहाँ पे अपने हिसाब से लगा सकते हैं। उसमें मेल फीमेल जो भी होगा अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके अंदर यहाँ पे पूछ रहा है कि आपकी जो कंप्लीट एड्रेस है, कंप्लीट एड्रेस क्या है, जो भी आपका एड्रेस होगा क्या करेंगे सेलेक्ट कर लेंगे। आपकी जो डिस्ट्रिक्ट लगती है अपना डिस्ट्रिक्ट यहाँ पे चुनाव कर सकते हैं। डिस्ट्रिक्ट का चुनाव करने के बाद पूछ रहा है पुलिस स्टेशन, यानी आपका जो भी पुलिस स्टेशन होगा क्या करेंगे अपने हिसाब से सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे लिखा है ड्यूरेशन टू स्टे, यानी आप वर्तमान के पते पे कब से निवास करें, तो अपनी डेट ऑफ बर्थ से आप कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अगर आपका सपोज मानता हूँ 1998 है तो आपका लगभग 24-25 आएगा, तो अपने हिसाब से क्या करेंगे यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने में लिखा है यहाँ पे देख सकते हैं permanent address same as present address, यानी आपके जो परमानेंट एड्रेस है क्या प्रेजेंट एड्रेस सेम है, अगर सेम है तो यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, अगर नहीं सेम है तो आपको अनचेक करके यहाँ पे फिर से फिट कर लेनी है। फिट करने के बाद लिखा है do you have any criminal record, यानी criminal proceed against your family in port by country, यानी यहाँ पे बताया कि अगर आपके नाम से कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है या अपने आपके परिवार में कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड है तो यहाँ पे ऐस कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आपको क्या करनी है नो ही रहने देना है। उसके बाद लिखा है your photo, क्या करनी है आपको अपनी फोटो यहाँ पे अपलोड करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है आप ऑप्शन अपलोड कर, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद क्या करनी है आपको अलाउ कर देनी है।
अलाउ करने के बाद आपके मोबाइल पे जहाँ भी फोटो का क्या करेंगे अपने हिसाब से आप चुनाव कर सकते हैं। तो जैसे फोटो का चुनाव कर लेंगे तो ऑप्शन कुछ इस तरह से शो हो जाएगा। नीचे ऑप्शन है डन का, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद क्या करनी है अपनी सहमति यहाँ पे दे देनी है। सहमति देने के बाद यहाँ पे ऑप्शन है सबमिट का, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर लेंगे। तो आप जैसे ही सहमति पे क्लिक करेंगे तो आपके जो यहाँ पे रेफरेंस नंबर है जनरेट हो जाएगी। जनरेट होने के बाद नीचे देख सकते लिखे है प्रोसीड फॉर पेमेंट, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद क्या करेंगे थोड़े अपने स्क्रीन को जूम आउट कर लेंगे। जूम आउट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन नेक्स्ट है, इस पर क्या करेंगे आप क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद पुनः आपको जूम आउट करना है। जूम आउट करने के बाद यहाँ पे ऑप्शन है क्लोज का, इस पर कर देना है। क्लोज पे ऑप्शन पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो ऑप्शन कुछ इस तरह से इंटरफेस शो हो जाएगा। यहाँ पे लिखते हैं प्रोसीड विथ नेट पेमेंट, इस पर क्या करना है आपको क्लिक कर देनी है। क्लिक करने के बाद आपको करना क्या है कि आपकी जो पेमेंट है यूपीआई के माध्यम से, डेबिट कार्ड के माध्यम से या फिर नेट बैंकिंग के माध्यम से आपको अपना अमाउंट कटा लेना है। अमाउंट कटाने के बाद क्या करेंगे आपके सामने एक स्लिप जनरेट होगी, वो स्लिप क्या करेंगे आप सुरक्षित करके रख लेंगे। जैसे आप सुरक्षित करके रख लेंगे, सुरक्षित करने के बाद क्या है आपको 2 से 3 दिन के बाद आपके थाने से फ़ोन आएगा। थाने से फ़ोन आने के बाद क्या करनी है कि प्रधान से वेरीफाई करा लेनी है। वेरीफाई कराने के बाद आपको एक फ़ोटो आधार कार्ड ले जाना अनिवार्य है। जैसे आपके थाने से रिपोर्ट लग जाती है, आपकी जो डाटा है एसपी कार्यालय जाता है। एसपी कार्यालय में 2 से 3 दिन के अंदर वहाँ से वेरीफाई हो जाता है। वेरीफाई होने के बाद आप 5 से 6 दिन में जाके यूपी का आपके ऑफिशियल वेबसाइट पे वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं इस वीडियो में आपको सिखा देता हूँ कि आपकी जो सर्टिफिकेट है किस तरह से जनरेट होगी, किस तरह से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो जैसे ही आपकी चरित्र प्रमाण पत्र जनरेट हो जाती है, अगर उसे डाउनलोड करना चाहते हैं क्या करने पुनः आप ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद जैसे नीचे आएंगे यहाँ पे देख सकते हैं लिखा है सर्च और एप्लीकेशन स्टेटस, इस पर क्या करना है आपको क्लिक कर देनी है। तो जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे लिखा है टाइप ऑफ सर्विस पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऑप्शन है कैरेक्टर सर्टिफिकेट पे क्या करना है आपको क्लिक कर देनी है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पूछ रहा है ईयर, तो क्या करनी है आपको अपने ईयर का चुनाव कर लेना है। अगर आपके पास रिक्वेस्ट नंबर यहाँ पे टाइप कर सकते हैं, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे सर्च पे क्या करना है आपको क्लिक कर देनी है। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं सबसे पहले ऑप्शन है स्वीकृति का, दूसरा है भुगतान के लंबित है। अगर आप पेमेंट नहीं कटाएंगे तो यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन जैसा शो करा तो आपका भी शो कर देगा। तो अगर आप पेमेंट कटा लेंगे तो यहाँ पे स्वीकृत हो जाए। इस पर क्या करनी है फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आप क्लिक कर सकते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ से आप जानकारी ले सकते हैं कि आपकी डाटा कहाँ पे। अगर आप पेंडिंग में होगा तो यहाँ पे हरा कलर हो जाएगा, कंप्लीट है यहाँ पे शो कर देगा, रिजेक्ट है तो यहाँ पे ऐसे शो कर देगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं सारा डाटा यहाँ पे हरा कलर शो हो गया। तो क्या करना है यहाँ पे लिखा है डाउनलोड सर्टिफिकेट, इस पर क्या करना है आपको क्लिक कर देनी है। तो आप जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि हमारा जो सर्टिफिकेट है जनरेट हो चुका है, यानी बन चुका है। मैं सिंपल तरीके से आप पीडीएफ में इसे कहीं भी यूज कर सकता हूँ। तो आप इस तरह से अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के बाद आप पीडीएफ ओपन कर सकते हैं। ओपन करने के बाद आपको जहाँ भी इसका उपयोग करना है सिंपल तरीके से आप कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं अगर आप पेमेंट कटाते हैं और पेमेंट आपकी फेल हो जाती है तो अगर आपको पुनः पेमेंट कटानी है तो क्या करनी है सिंपल तरीके से वही करना है, आपको नीचे आनी है, यहाँ पे लिखा है सर्च और एप्लीकेशन इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद करेक्टर सर्टिफिकेट का चुनाव करना है, आपको अपना ईयर लगा लेनी है, then search पे क्लिक कर देनी है। क्लिक तो जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिखा है भुगतान के लंबित, इस पर क्या करना है आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर यहाँ पे ऑप्शन है प्रोसीड फॉर पेमेंट, इस पर क्लिक करेंगे। प्रोसीड विद पेमेंट पे इस पर क्लिक कर देनी है। क्लिक करने के बाद आपकी जो डाटा है आपके सामने शो हो जाएगी और अपने हिसाब से आप पेमेंट यहाँ पे कटा सकते हैं। हालांकि आपको नाइट में यूज नहीं करनी है, अगर आप नाइट में पेमेंट कटाते हैं तो आपका नहीं कट पाएगा। इसलिए आपको करना क्या है, सुबह 10 बजे लेकर शाम 4 बजे तक आपको पेमेंट कटा लेनी है। अगर आप उसके बाद कटाते हैं तो आपकी पेमेंट है जो फेल हो जाएगी, तो उसके लिए पुनः आपको 24 घंटा वेट करना पड़ेगा, तब जाके आपके पेमेंट कटा पाएंगे, तभी जाके आपका एप्लीकेशन थाने पर पहुँचेगा, तभी जाकर के आपका जो प्रमाण पत्र है बन पाएगा और प्रमाण पत्र बनने के बाद उसे आप उपयोग में ला सकते हैं। सो दोस्त, इस वीडियो में आपको ये जानकारी देनी थी कि आप अपने मोबाइल से चरित्र प्रमाण पत्र के लिए कैसे आवेदन करेंगे, वो भी सिंपल तरीके से आसान भाषा में इस वीडियो में आप सीख गए। तो हम यहाँ से हमने आपको जो भी जानकारी दी शायद अच्छी लगी जानकारी अच्छी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि जैसा मैं कुछ जेन्युइन कंटेंट लाऊं आपके पास सबसे पहले मैसेज पहुंच जाए। अगर वीडियो देखने के बाद भी आपके मन में कुछ कन्फ्यूजन या सवाल रह गया, अगर आप पेमेंट नहीं कटा पा रहे या फिर कोई दिक्कत आ रही है, यूजर आईडी या पासवर्ड नहीं बना पा रहे, OTP नहीं आ रही, तो ऐसे स्थिति में क्या करनी है आपको कमेंट सेक्शन में जरूर बतानी है। मैं पूरा प्रयास करूंगा कि आपका सपोर्ट कर पाऊँ और आपकी समस्या का निदान कराने में मैं सफल हो पाऊँ। तो चलिए दोस्त, मिलते हैं कुछ ऐसे ही शानदार वीडियो के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम, जय हिंद।